में बहुत सारे ऐसे मैसेज आते रहते हैं जिससे आपका कोई भी लेना देना नहीं है। जैसे कि फालतू का कुछ मैसेज आते हैं लोन से लेकर के रिगार्डिंग लिख करके आता है कि आपका लोन जो है वो अप्रूव हो गया है, और इस तरह के मैसेज को आप डिलीट भी कर देते हो एक एक करके, लेकिन वो सारे के सारे फिर से जो है वो मैसेज आते रहते हैं। तो ऐसे में आपको ये सारे मैसेज को कैसे रोकना है, जो भी फालतू मैसेज आपके फ़ोन के अंदर में आता है उन सारे मैसेज को आपको कैसे रोकना है इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा। जो भी फालतू का मैसेज आता है ना वो फालतू का मैसेज नहीं आएगा, जो इंपॉर्टेंट मैसेज रहेगा वही मैसेज सिर्फ आएगा। तो चलो आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपके भी मोबाइल पे फालतू का लोन का एप्लीकेशन का मैसेज आता रहता है तो उसे आप कैसे रोक सकते हो, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो गाइस सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, अगर आप ये गलती कर रहे हो कि एक एक करके एप्लीकेशन को सिलेक्ट करके और मैसेज को सिलेक्ट करके और डिलीट करते हो तो ऐसा काम मत करो, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हो तो बहुत लंबा टाइम लग जाएगा और उसके बाद भी जाकर के आपका मोबाइल से जो फालतू का एप्लीकेशन का जो भी मैसेज आया हुआ है वो जाकर के ख़त्म नहीं होगा। तो इसके लिए सबसे पहले क्या करना है वो मैं आपको स्टेप्स बता रहा हूँ। सबसे पहले आपको सबसे पहले जो है वो आपको अपना जीमेल को खोलना है। देख लो, आपका ये बहुत इंपॉर्टेंट मैं सेटिंग्स बता रहा हूँ, इसलिए आप इस सेटिंग्स को ध्यान से देखना। जीमेल को खोलना है, जीमेल पे ही जो भी फालतू मैसेज आता है वही मैसेज आपको जो है वो डायरेक्ट अपने फ़ोन के अंदर में देखने को मिलता है। सो यहाँ पे बहुत सारे एप्लीकेशन का देख सकते हो कि मैसेज मुझे आ रखा है जो हमें लोन देने के लिए बोल रहा है। सो यहाँ पे कोई एक मैसेज को आपको खोलना है और मैसेज को खोलने के बाद यहाँ पे नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, क्लिक here to unsubscribe. तो यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करना है और आपको यहाँ पे अनसब्सक्राइब करना है। सो यहाँ पे इसके बाद आपको इस तरह से ऑप्शन देखने को मिलेंगे, थोड़ा सा ब्लैंक स्क्रीन दिखाएगा और यहाँ पे अनसब्सक्राइब का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पे देख लो अनसब्सक्राइब ये हो चुका है। अब इस कंपनी की तरफ से कोई भी मैसेज आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो ये हमारा पहला स्टेप्स था। तो ऐसे करके जितने एप्लीकेशन का आपको मैसेज आते हैं, जितने जो लोन एप्लीकेशन है उसका मैसेज आपको आता है, तो उसे आपको एक एक करके अनइंस्टॉल कर देना है और इंस्टॉल करने के बाद सॉरी अनसब्सक्राइब कर देना है। और उसके बाद जो है वो आपको क्या करना है, आपको जो मैसेज में जो भी फालतू का मैसेज पड़ा हुआ है ना, ये सारे मैसेज को डिलीट करना है एक बार में। वो सारे के कैसे डिलीट होंगे वो मैं आपको दिखा देता हूँ। आपको एप्लीकेशन पे आना है और ऐप मैनेजमेंट के ऊपर आपको क्लिक करने हैं। अब यहाँ पे ऐप लिस्ट में आकर के आपको मैसेज को सर्च कर लेना है। यहाँ पे मैसेज जैसे ही सर्च करोगे तो यहाँ पे इस तरह से ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को है स्टोरेज यूसेज, इसके ऊपर क्लिक करके क्लियर कैच करना है और क्लियर डाटा कर देना है। इतना करोगे आपका सारा मैसेज जो है वो डिलीट हो जाएगा। जो भी मैसेज मतलब फालतू का आया हुआ होगा, जो भी मैसेज है आपके फ़ोन के अंदर में वो सारे के सारे डिलीट हो गए होंगे। तो यहाँ पे देख लो ये मैसेज सब डिलीट हो गए हैं, आपको स्क्रीन पर मैं दिखा दे रहा हूँ। इस तरह से मैसेज को डिलीट कर सकते हैं। जो भी फालतू का मैसेज आता है वो अब नहीं आएगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना।